Hi friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं इस वीडियो में फेस एंगल के बारे में कुछ बताने जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, फेस एंगल का दूसरा नाम है फेस डिफरेंस। ठीक है, आप तो सुने होंगे कि वोल्टेज और करंट जो है 90 डिग्री आउट ऑफ फेस है, 90 डिग्री इन फेस है, है ना, फेस एंगल है और 0 डिग्री फेस एंगल है, ये सब सुनते हैं। तो इसके बारे में मैं आज आपको डिटेल से समझाने जा रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड, चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले क्या होता है, ये जो टाइमलाइन जो रहेगा, ठीक है, ये रहता है टाइमलाइन। ठीक है, ये एक्स एक्स, ये एक्स एक्सिस का रहता है, ये वाई एक्सिस रहता है। ठीक है, यहाँ पर जीरो रहेगा। ठीक है, अगर मैं वेव फॉर्म को जीरो से मान लीजिए कि मैं यहाँ से शुरू करा, ओके, मान लीजिए कि वोल्टेज का वेव फॉर्म है, ठीक है, और दूसरा जो है मैं जीरो के पास में से शुरू करा, ओके, दो शुरू करा, ये मान लीजिए कि करंट का है, ओके, तो जो वेव, जो जो स्टार्टिंग पॉइंट जो है ना, वो जीरो से जो करीब होगा, ओके, ये जीरो को जो करीब होगा उसे हम बोलते हैं लीडिंग। ठीक है, यहाँ पर कौन सा लीडिंग में है और कौन सा लैगिंग में है ये हमें पता लगाना है। ठीक है, तो फ्रेंड जो, जो वेव जीरो के करीब होगा उसे हम बोलते हैं लीडिंग। ठीक है, जो जीरो से दूर रहेगा उसे हम बोलते हैं लैगिंग। ठीक है, तो यहाँ पर जीरो पे करंट कौन है, जीरो पे, जीरो के पास में कौन सा वेव है, करंट वेव है, है ना, जो करंट जो है लीड्स वोल्टेज। तो फ्रेंड्स ये है रेजिस्टेंस का फेस डायग्राम। यहाँ पर क्या हो रहा है, जीरो पे दोनों भी स्टार्ट हो रहे हैं। ठीक है, वोल्टेज भी जीरो से स्टार्ट हो रहा है और करंट भी जीरो से स्टार्ट हो रहा है। तो यहाँ पर फेस एंगल क्या हो गया, जीरो डिग्री हो गया। ठीक है, तो फ्रेंड्स ठीक उसी तरह से आप यहाँ पर इस डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पर वोल्टेज जो है वो जीरो से शुरू हो गया। ठीक है, करंट जो है वोल्टेज के ऊपर से शुरू हो गया। ठीक है, दोनों का एंगल कितना है, 90 डिग्री एंगल है। ठीक है, तो अभी जो करंट जो है वो ऊपर है, जीरो के ऊपर है, तो इस वजह से क्या हो गया, करंट जो है वोल्टेज को लीड करा, कितने एंगल में, 90 डिग्री में लीड करा। ठीक है, ये वोल्टेज का है, जीरो से शुरू हो गया वोल्टेज, और लेकिन करंट क्या हो गया, जीरो के ऊपर से, तो इस वजह से एंगल कितना है, 90 डिग्री। तो इसका मतलब क्या हो गया, करंट जो है okay leads the voltage, leads the voltage by 90 degree, या ऐसा बोल सकते हैं voltage lags the current by 90 degree in phase.
तो इस डायग्राम में भी आप देख सकते हैं ये जो वोल्टेज जो है वो माइनस से शुरू हो रहा है। ओके, जीरो से भी नहीं, जीरो तो ऊपर है, तो माइनस से शुरू हो रहा है वोल्टेज, और करंट जो है प्लस से शुरू हो रहा है। ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया, करंट जो है वोल्टेज को 90 डिग्री से लीड कर रहा है। ठीक है।